नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभी और आप देख रहे हैं Tech Unboxing. एंड गाइज आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं dell XPS 13 laptop के बारे में। एंड गाइज XPS जो सीरीज़ है ना, डेल के प्रीमियम लैपटॉप्स में आपको देखने मिलेगी। एंड इस पर्टिकुलर लैपटॉप में उन्होंने 4K touch screen display इसमें प्रोवाइड किया है। प्लस यहाँ पे आपको पावरफुल प्रोसेसर भी देखने मिलता है जो है Intel का core i7 eleven generation Evo certified processor. So basically Evo certified ढेर सारे लैपटॉप्स मैंने टेस्ट किए एंड इसके आपको ढेर सारे एडवांटेजेस भी देखने मिलते हैं जिन्हें हम आगे जाके वीडियो में डिस्कस करेंगे, तो हमारे साथ बने रहिए। एंड यस गाइज, आजकल हम लोग फेसबुक पे भी कंटेंट अपलोड करना स्टार्ट कर चुके हैं। सो अगर आप मुझे फेसबुक पे फॉलो नहीं करते तो यहाँ पे आपको यूजर आईडी मिल जाएगा, जरूर जाके फॉलो कीजिए। सो गाइज ये है वो एक्चुअल लैपटॉप। तो यहाँ पे सबसे पहले हम बात करेंगे इसके बिल्ड क्वालिटी को लेके। तो यहाँ पे उन्होंने इसमें फ्रॉस्ट एक्सटीरियर प्रोवाइड किया है, प्लस आर्टिक व्हाइट इंटीरियर्स भी आपको देखने मिलते हैं। बिल्ड यहाँ पे आपको completely aluminium chassis and polycarbonate की देखने मिलेगी। एंड ये जो लैपटॉप है ये बहुत ही ज्यादा thin and light weight laptop है। आप देख सकते हो बहुत ही स्लिम इसका प्रोफाइल निकल के आता है। वेट को लेके अगर मैं बात कर रहा हूँ ना तो 1.2 केजी का इसका टोटल वेट निकल के आता है। एंड गाइस यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड पे आपको एक Thunderbolt 4 port micro SD card reader, right hand side पे यहाँ पे 3.5 mm का जैक एंड और एक थंडरबोल्ट 4 पोर्ट उन्होंने प्रोवाइड किया है। सो गाइस यहाँ पे जो ओवरऑल बिल्ड है ना बहुत ही बढ़िया निकल के आते है इस लैपटॉप की। हालांकि यहाँ पे उन्होंने कोई भी टाइप ए पोर्ट प्रोवाइड नहीं किया है, बट बॉक्स के अंदर आपको एक कन्वर्टर देखने मिलता है, type C to type A port. Thunderbolt 4 port की हेल्प से यहाँ पे आप उसे यूज कर सकते हो। एंड उसी के साथ हम बढ़ते हैं इसके डिस्प्ले की तरफ। तो यहाँ पे उन्होंने 13.4 इंच का 4K touch screen display इसमें प्रोवाइड किया है। एंड गाइस यहाँ पे जो टच रिस्पॉन्स है ना वो इस लैपटॉप में बहुत ही बढ़िया आपको देखने मिलेगा। निट्स ऑफ ब्राइटनेस की बात कर रहा हूँ ना तो यहाँ पे आपको अप टू 500 निट्स की ब्राइटनेस देखने मिलेगी। सो प्रैक्टिकली गाइस बहुत ही बढ़िया ब्राइटनेस है। एंड सबसे पहला ऐसा लैपटॉप मैंने देखा है जिसमें आपको अप टू 500 निट्स की ब्राइटनेस देखने मिलती है। एंड यस यहाँ पे उन्होंने 90% DCI P3 colour gamut भी इसमें प्रोवाइड किया है। प्लस यहाँ पे आपको 100% sRGB panel भी इसमें देखने मिलता है। एंड बेजल्स की अगर मैं बात कर रहा हूँ ना तो आप देख सकते हो बहुत ही स्लिम बेजल्स आपको देखने मिलेंगे। प्लस यहाँ पे उन्होंने गोरिल्ला ग्लास 6 प्रोटेक्शन भी इस पर्टिकुलर डिस्प्ले के ऊपर प्रोवाइड किया है। सो बेसिकली यहाँ पे जो डिस्प्ले है ना टॉप नॉच आपको देखने मिलेगा। अगर आप इसमें OTT platform की हेल्प से कंटेंट वॉच कर रहे हो ना तो आप देख सकते हो नेटफ्लिक्स पे आप डॉल्बी विजन कंटेंट भी इसमें बहुत ही बढ़िया तरीके से वॉच कर सकते हो। सो गाइस जो डिस्प्ले है ना वो आपको टॉप ऑफ the line देखने मिलता है। एंड यस फिर हम बढ़ते हैं इसके सबसे क्रूशियल एस्पेक्ट की तरफ जो है इसका प्रोसेसर। सो यहाँ पे उन्होंने Intel का core i7 1185G7 processor इसमें प्रोवाइड किया है, जो यहाँ पे आता है 4 कोर 8 थ्रेड्स के साथ। यहाँ पे आपको 4.8 गीगाहर्ट्ज की मैक्स टर्बो फ्रीक्वेंसी देखने मिलती है। TDP को लेकर अगर मैं बात करूँ तो 28 वॉट्स की TDP इस प्रोसेसर के निकल के आते हैं। प्लस यहाँ पे आपको Intel के Iris Xe graphics भी उन्होंने इसमें प्रोवाइड किए। स्टोरेज को लेकर अगर मैं बात करूँ तो 16 GB का LPDDR4 4X RAM जो यहाँ पे आता है 4267 मेगाहर्ट्ज़ के फ्रीक्वेंसी के साथ। प्लस यहाँ पे आपको 1 TB NVMe Express M.2 SSD भी उन्होंने प्रोवाइड की है। सो गाइस यहाँ पे जो कॉन्फ़िगरेशन वाला पार्ट है ना वो आपको टॉप ऑफ द लाइन देखने मिलता है इस लैपटॉप में। एंड येस अभी टाइम है इसमें गेमिंग टेस्ट करने का। हालांकि ये जो लैपटॉप है ना ये गेमिंग ओरिएंटेड लैपटॉप नहीं है, बट फिर भी गाइस गेमिंग तो बनता ही है। तो सबसे पहले गेम की बात करते हैं यहाँ पे Valorant game. Guys Valorant game में हमने वी सिंक को टर्न ऑफ रखा था एंड यहाँ पे आप देख सकते हो हमें ऑन एन एवरेज 100 FPS का फ्रेम रेट मिल रहा था। 90 से लेके 120 FPS के बीच में फ्रेम रेट यहाँ पे फ्लक्चुएट हो रहा था। ऊपर की तरफ यहाँ पे आप CPU, GPU के थर्मल्स या फिर जो TDP है प्रोसेसर का उसे आप मॉनिटर कर सकते हो। एंड यहाँ पे जो ओवरऑल गेम प्ले था ना बहुत ही स्मूथ एक्सपीरियंस दे रहा था। अगले गेम की अगर मैं बात कर रहा हूँ जो है GTA 5, GTA 5 भी यहाँ पे बहुत ही स्मूथली चल रहा था। एंड यहाँ पे हमने रेजोल्यूशन सेट किया था 720p का एंड यहाँ पे हमें ऑन एन एवरेज 50 से लेके 60 FPS का फ्रेम रेट मिल रहा था। एंड ओवरऑल जो GTA 5 गेम प्ले है ना वो भी यहाँ पे बहुत ही स्मूथली वर्क कर रहा था। So guys overall gaming experience बहुत ही बढ़िया यहाँ पे निकल के आता है। थर्मल्स को लेके अगर मैं बात कर रहा हूँ ना तो इतना ज़्यादा हीट या लैपटॉप नहीं होता। हालांकि कई सारे Intel evo सर्टिफाइड लैपटॉप्स की हमने टेस्टिंग की है एंड Intel evo सर्टिफाइड यहाँ पे बिल्कुल भी आपको हीटिंग इशू नहीं देगा। एंड गाइस फिर हम बढ़ते हैं प्रोडक्टिव एप्लीकेशन की तरफ। तो यहाँ पे सबसे पहले हमने एडोब का प्रीमियर प्रो इसमें टेस्ट किया एंड यहाँ पे जो सीक्वेंस आप देख पा रहे हो ना ये कंप्लीटली 4K 60 FPS का सीक्वेंस है, जहां पे हमने इसमें ऑलमोस्ट 2 से 3 लेयर ऐड किए 4K 8 bit 60 FPS के। एंड यहाँ पे हमें 1/4 रेजोल्यूशन में कोई भी लैग एज सच महसूस नहीं हो रहा था। ओवरऑल जो एप्लीकेशन है बहुत ही स्मूथली चल रहा था। एंड येस यहाँ पे जैसे आप टाइमलाइन को भी स्क्रॉल करोगे ना यहाँ पे आपको कोई भी लैग महसूस नहीं होगा thanks to the Intel quick sync technology. And yes overall जो एडिट वाला पार्ट है ना बहुत ही स्मूथली इसमें चल जाता है। आप बेसिक 4K वीडियो एडिटिंग या फिर 1080p video editing for sure इसमें कर सकते हो। अगले एप्लीकेशन की बात करते हैं जो है फोटोशॉप। गाइस फोटोशॉप भी इसमें बहुत ही बढ़िया तरीके से वर्क कर रहा था। हालांकि डिस्प्ले में आपको 100% sRGB भी देखने मिलता है, 90% DCI-P3 colour gamut भी उन्होंने प्रोवाइड किया है। सो जो कलर एक्यूरेसी है ना बहुत ही बढ़िया तरीके से यहाँ पे निकल के आती है। तो फॉर श्योर आप प्रोडक्टिव एप्लीकेशंस के लिए इस पर्टिकुलर लैपटॉप को यूज कर सकते हो। एंड गाइस मल्टीटास्किंग की अगर मैं बात कर रहा हूँ ना तो बट ऑब्वियस यहाँ पे बटरी स्मूथ आपको परफॉर्मेंस देखने मिलने वाली है मल्टीटास्किंग में भी। एंड येस गाइस ये जो पर्टिकुलर लैपटॉप है ना ये एक Intel evo सर्टिफाइड लैपटॉप है। तो अभी हम बात करेंगे उसके कुछ की एडवांटेजेस की। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको faster upload and download speeds देखने मिलते हैं क्योंकि यहाँ पे उन्होंने वाईफाई 6 प्रोवाइड किया है बेटर कनेक्टिविटी के लिए। प्लस यहाँ पे आपको ब्लूटूथ वर्जन 5.1 भी देखने मिलता है जिसकी हेल्प से यहाँ पे ब्लूटूथ हेडफोन कनेक्ट करके कंटेंट वॉच कर सकते हो। सिक्योरिटी वाइज यहाँ पे उन्होंने फिंगरप्रिंट स्कैनर भी इसमें प्रोवाइड किया है एंड फिंगरप्रिंट स्कैनर भी बहुत ही ज़्यादा रिस्पॉन्सिव है। प्लस यहाँ पे आपको हेलो विंडोज़ का भी ऑप्शन देखने मिलता है। तो बेसिकली वेबकैम की हेल्प से भी यहाँ पे आप सिस्टम को अनलॉक कर सकते हो। प्लस यहाँ पे उन्होंने इंस्टेंट वेक फ्रॉम स्लीप का भी फीचर प्रोवाइड किया है। एंड फिर यहाँ पे आपको दो थंडरबोल्ट 4 पोर्ट्स भी देखने मिलते हैं वर्सेटाइल कनेक्टिविटी ऑप्शंस के लिए। सो गाइस ये थे कुछ की एडवांटेजेस जो आपको Intel evo सर्टिफाइड लैपटॉप में देखने मिलेंगे। एंड यस फिर हम बढ़ते हैं इसके बेंचमार्क की तरफ। तो यहाँ पे सबसे पहले हमने सिनेबेंच R23 benchmark टेस्ट किया, जहां पे हमें 5286 के मल्टी कोर स्कोर, 1430 के सिंगल कोर स्कोर देखने मिल रहे थे। फिर यहाँ पे हमने गीक बेंच 5 भी इसमें टेस्ट किया, यहाँ पे हमें 1522 के सिंगल कोर स्कोर, 5563 के मल्टी कोर स्कोर देखने मिल रहे थे। प्लस यहाँ पे प्रोडक्टिव एप्लीकेशन टेस्ट करने के लिए हमने PC Mark 10 benchmark test भी इसमें परफॉर्म की एंड यहाँ पे हमें 4918 के बहुत ही बढ़िया स्कोर्स देखने मिल रहे थे। एंड फाइनली यहाँ पे ग्राफिक्स के लिए हमने 3D Mark fire strike test भी इसमें परफॉर्म किया एंड यहाँ पे भी हमें काफ़ी बढ़िया 4214 के स्कोर्स देखने मिल रहे थे। सो गाइस, जो बेंचमार्क के रिजल्ट्स है ना, बहुत ही बढ़िया इस पर्टिकुलर लैपटॉप में निकल के आते हैं। एंड फिर हम बात करेंगे इसके कुछ अदर फीचर्स के बारे में। तो सबसे पहले यहाँ पे उन्होंने एच डी वेबकैम इसके अंदर प्रोवाइड किया है, जिसके साइड में आपको डुअल माइक्स देखने मिलता है एंड यहाँ पे आपको डिसेंट क्वालिटी वेबकैम इसमें देखने मिलेगा। कीबोर्ड की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको एच टू एच कीबोर्ड उन्होंने प्रोवाइड किया है, जो यहाँ पे कंप्लीटली बैकलिटेड कीबोर्ड है एंड यहाँ पे काफ़ी टेक्टाइल फील होता है जब भी आप इसके ऊपर टाइप कर रहे हो। ट्रैक पैड की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको डिसेंट साइज ट्रैक पैड देखने मिलता है, जिसके ऊपर मल्टी टच या फिर जेस्चर सपोर्ट भी उन्होंने प्रोवाइड किया है। एंड येस गाइज, एक स्लिम लैपटॉप में बैटरी बहुत ही ज़्यादा क्रूशियल रोल प्ले करती है, तो यहाँ पे उन्होंने 52 वॉट आवर्स की बैटरी इसमें प्रोवाइड की है, जहाँ पे टिपिकल यूसेज सिनारियो पे आपको up to 7 to 8 hours की बैटरी लाइफ देखने मिलेगी, जहाँ पे आप कैजुअल वर्क कर रहे हो। अगर आप प्रोडक्टिव एप्लीकेशंस हो गए या फिर कैजुअल गेमिंग इस पे कर रहे हो ना, तो यहाँ पे आपको अप टू 4 आवर्स की ही बैटरी लाइफ देखने मिलने वाली है। And yes, Intel Evo certified laptop है, तो यहाँ पे आपको फास्ट चार्जिंग कैपेबिलिटी भी देखने मिलती है। तो प्रैक्टिकली 45 मिनट्स के चार्ज पे यहाँ पे आपको 4 आवर्स का रन टाइम देखने मिलेगा, जो बहुत ही अच्छी बात है। एंड येस गाइज, यहाँ पे और एक पॉइंट मैं मिस आउट कर रहा हूँ, जो है इसके स्पीकर्स। सो यहाँ पे उन्होंने down firing dual speaker setup इसमें प्रोवाइड किया है। सो यहाँ पे मैं एक सैम्पल वीडियो प्ले करूंगा जिसमें आप सुन सकते हो इसकी साउंड क्वालिटी।
Speakerphone, play this song, just sing along.
सो गाइस, जैसे आपने सुनी इसकी साउंड क्वालिटी, बहुत ही बढ़िया साउंड आउटपुट आपको ये पर्टिकुलर लैपटॉप यहाँ पे ऑफर करता है। सो गाइस, ये जो पर्टिकुलर लैपटॉप है ना, पार्ट पैक लैपटॉप है। बात करेंगे इसके प्राइसिंग को लेके, तो अप्रॉक्सीमेटली 2,13,000 रुपीज़ की प्राइस में आपको ये लैपटॉप अवेलेबल मिल जाएगा। यस गाइज, बहुत ही एक्सपेंसिव साइड पे ये लैपटॉप जाता है क्योंकि ढेर सारे फीचर्स उन्होंने प्रोवाइड किए। बट गाइज, मार्केट में आपको कई सारे अदर लैपटॉप्स भी देखने मिलेंगे जो यहाँ पे इंटेल ईवो सर्टिफिकेशन के साथ आते हैं, तो फॉर श्योर आप उन लैपटॉप्स के लिए भी जा सकते हो। एंड यस, अगर किसी को इस लैपटॉप को चेकआउट करना है या फिर इसकी एडिशनल इन्फॉर्मेशन चाहिए तो लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ड्रॉप कर दूंगा, वहां पे जाके आप इसे चेकआउट कर सकते हो। सो गाइस, बस यही था आज का वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसी ही टेक रिलेटेड अनबॉक्सिंग के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। और दोस्तों, और एक इंपॉर्टेंट बात, प्लीज़ मेरा फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज भी लाइक कीजिए। तो दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।